Morning students. Today in this video we'll be starting up with the new chapter that is chapter number 4 Roman numerals. और ये जो चैप्टर है ये आप लोग अपने क्लास एलकेजी से पढ़ते आ रहे हो। So today we'll be discussing few rules based on Roman numerals. तो उसके पहले देख लीजिए, आप लोग तो ये जानते ही हो, वन को क्या लिखते हैं, आई लिखते हैं, फाइव को वी, टेन को एक्स, फिफ्टी को एल, हंड्रेड को सी, फाइव हंड्रेड को डी एंड थाउजेंड को M. These two must be new for you. Five hundred को डी और थाउजेंड को एम। ओके, now यहाँ पे एक नोट है, there is no symbol for zero in Roman system. Zero के लिए कोई भी सिंबल नहीं है, मतलब रोमन नंबर हम लोग कहाँ से स्टार्ट करते लिखना, वन से स्टार्ट करते लिखना। ज़ीरो के लिए कोई भी सिंबल नहीं दिया हुआ है। Now come to rule one. When a letter is used more than once, we add its value each time to get the number. जब कोई भी लेटर एक से ज़्यादा बार रिपीट हुआ है तो हम लोग उसके वैल्यू को क्या कर देते हैं, ऐड करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए दो बार आई है, आई का वैल्यू क्या होता है, वन होता है, तो we have added one plus one that is two. यहाँ पे थ्री टाइम्स एक्स है, that is x का value ten, that is ten plus ten plus ten will be thirty. जब एक बार से ज़्यादा रिपीट होता है तो हम लोग क्या करते हैं, एक बार से ज़्यादा बार लिखा है तो हम लोग क्या करते हैं, उसके वैल्यू को ऐड करते हैं। The same symbol, एक नोट है, the same symbol can not be repeated more than three times together. कोई भी सिंबल जब सेम सिंबल है तीन से ज़्यादा बार हम लोग रिपीट नहीं करते हैं। मैक्सिमम लिमिट कितना है, maximum is only three times. ठीक है, तीन से ज़्यादा बार रिपीट नहीं होता है। And the symbols V L D are never repeated. V L और डी कभी भी रिपीट नहीं होता है। कभी आप लोग नहीं देखे हुए कि दो बार वी कहीं लिखा हुआ है या फिर दो बार एल कहीं लिखा हुआ है, कभी ऐसा नहीं देखते हम लोग। ठीक है, मतलब V L D are never repeated. Now come to rule two. When a symbol of smaller value is written to the left of a symbol of larger value, add the two values. जब लेफ्ट में बड़ा वाला वैल्यू रहे और राइट में छोटा वाला वैल्यू रहे, ठीक है, लेफ्ट में बड़ा वाला वैल्यू और राइट में छोटा वाला वैल्यू, तो हम लोग क्या करते हैं, वैल्यूज़ को ऐड कर देते हैं। जैसे यहाँ पे वी आई आई, यहाँ पे वी जो है वो फाइव है और आई मतलब वन, तो लेफ्ट में बड़ा वाला है और राइट में छोटा वाला है, तो हम लोग उसके वैल्यूज़ को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। That is five plus one plus one will be seven. याद रखिएगा, जब लेफ्ट में छोटा है, सॉरी लेफ्ट में बड़ा है और राइट में छोटा है तो we add the values. And the rule three, when a symbol of smaller values is written to the left of a symbol of larger value, the smaller value subtracted from the larger value. जब लेफ्ट में छोटा रहे और राइट में बड़ा रहे लेफ्ट में छोटा और राइट में बड़ा, तो हम लोग क्या करते हैं, we subtract the smaller from the larger. जैसे यहाँ पे देखिए I V, I is one and V is five. जब लेफ्ट में छोटा रहे और राइट में बड़ा रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं बड़े वाले से छोटे, बड़े वाले से छोटे वाले को, that is five minus four will be one. अगर यहाँ पे सी डी है, सी मतलब हंड्रेड और डी मतलब फाइव हंड्रेड, जो छोटा वाला पहले हो जाता है लेफ्ट में होता है और बड़ा वाला राइट में होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, बड़े वाले से छोटे वाले को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, that is five hundred minus hundred will be four hundred. ठीक है, now come to few questions of this chapter. यहाँ पे देखिए एक चार्ट दिया हुआ है, उसको देख लेते हैं। वन को क्या लिखते हैं, आई, टू को डबल आई, थ्री को ट्रिपल आई, फोर को वन we. One we मतलब स्मॉलर में से छोटा वाला पहले है और बड़ा वाला बाद में है, मतलब बड़े वाले छोटे वाले को subtract, that is five minus one that is four. इसे हम लोग क्या लिखते हैं, वन we. Five को we, six को वी है, वी आई, ये तो आप लोग बताइए। चलिए बड़े वाले में आते हैं। नाइन्टी को एक्स सी, हंड्रेड को सी, टू हंड्रेड को डबल सी, थ्री हंड्रेड को ट्रिपल सी, फोर हंड्रेड को C D. C D क्यों, सी मतलब हंड्रेड, डी मतलब फाइव हंड्रेड, तो हंड्रेड फाइव हंड्रेड से हंड्रेड सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फोर हंड्रेड। डी को फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड को डी सी, सेवन हंड्रेड को D C C, eight hundred को डी ट्रिपल सी और नाइन हंड्रेड को सी एम। सी एम मतलब ये हंड्रेड और ये थाउजेंड, that is hundred में हंड्रेड को सब्ट्रैक्ट करेंगे थाउजेंड से कितना आ गया ये नाइन हंड्रेड, और थाउजेंड मतलब क्या होता है, थाउजेंड is M. ठीक है, come to self practice four, fill in the blanks. X I V and यहाँ पे ब्लैंक दिया हुआ है, तो एक्स मतलब तो हो गया टेन, आई वी मतलब क्या होता है, आई वी मतलब फोर, तो टेन और फोर मिलके क्या हो जाएगा फोर्टीन। ये देखिए question number C, C X L V I I I, C को क्या लिखते हैं, सी is hundred, x L को X L is forty and V I I को वी आई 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 को एट, ये क्या हो जाएगा one hundred forty eight. Now D number C D L I I, C D मतलब, सी डी मतलब हम लोग क्या लिखते हैं, देखिए यहाँ पे बड़ा वाला बाद में है और छोटा वाला पहले है, मतलब बड़े वाले से छोटे वाले को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, that is five hundred minus है यहाँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हंड्रेड। एल सी मतलब क्या होता है हंड्रेड, फिर एल मतलब फिफ्टी, दो बार आई है मतलब ये क्या हो जाएगा टू। फाइव हंड्रेड में से हंड्रेड सब्ट्रैक्ट हुआ तो फोर हंड्रेड और ये फिफ्टी और ये टू, that is कितना हो जाएगा ये four hundred fifty two. Okay, now come to second question.
Question number two, write the Roman numeral in Hindu Arabic system. यहाँ पे रोमन नंबर में लिखा हुआ है और हमें यहाँ पे नंबर्स में लिखना है कि इसका वैल्यू क्या होगा। तो question number Q, C D X X X I I. C D मतलब क्या होता है? C D, C D is four hundred, four hundred plus X X X thirty plus two, ये कितना हो जाएगा? Four hundred thirty two. Second is C M L X one X, sorry I X. C M मतलब C M is nine hundred, L X means L X X sixty plus I X means nine, that is कितना हो जाएगा? Nine hundred sixty nine. The third is write the Roman numerals. यहाँ पे नंबर्स दिए हुए हैं और हमें रोमन न्यूमरल में लिखना है। तो सिक्स हंड्रेड का क्या होता है? Six hundred is D C, यहाँ पे फिर क्या है? फाइव है, that is V, that is कितना हो जाएगा ये? D C V. Next is two thousand four hundred thirteen, तो वन थाउजेंड का क्या होता है? वन एम, एक बार एम लिखते हैं तो टू थाउजेंड का क्या हो जाएगा? दो बार एम, टू टाइम्स। फोर हंड्रेड का क्या होता है? Four hundred is C D, ठीक है, और थर्टीन का क्या हो जाएगा? एक्स आई आई आई, तो क्या हो जाएगा? M M C D X I I I. ये हो गया हमारा रोमन नंबर में। So students, your homework will be that you will be solving self practice four in your maths copy. That's all for today. Thank you.